ये हमारा है relation between small g and capital G. तो देखिए स्मॉल जी और कैपिटल जी का रिलेशन निकालने के लिए हम दो केस कंसीडर करते हैं, फर्स्ट केस, सेकंड केस। एक तो केस सेकंड कर अज्यूम करिए कि आपके पास अर्थ है, उसका मास एम है, रेडियस आर है और एक मास इसके ऊपर रखा हुआ है। तो आप इस पे लगा दीजिए कि g equal G M one M two divide by R square, अगर हम गुरुत्वाकर्षण का नियम निकाल दें तो जो अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है इसके ऊपर वो मिल जाएगा मेरे को। एक तो ये बात हो गई आपकी, इक्वेशन नंबर फर्स्ट बन गई। अब क्या करिए, सेकंड केस में ये देखिए कि इसी चीज को फिर से एनालाइज करिए, लेकिन अब की बार क्या करिएगा, आपके पास अगर ये गुरुत्वाकर्षण ये है आपके पास गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी की वैल्यू दी हुई है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, तो इससे आप F equal to M A मतलब न्यूटन का द्वितीय नियम लगा दीजिए। ये न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम है, ये भी अट्रैक्शन फोर्स निकालेगा, और ये भी न्यूटन का द्वितीय नियम, ये न्यूटन का द्वितीय नियम है, ये भी फोर्स के निकाल सकता है। ये तब निकालता है फोर्स जब हमें एक्सेलरेशन दिया हो, और ये तब फोर्स निकालता है जब हमें मास और ये वगैरह डिस्टेंस और ये जी इस तरह से हो। तो इसमें आप क्या करेंगे, F equal to M A यानी कि F equal to M into और ये जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है ये नोट कर लेंगे आप। इससे एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इससे निकला, वही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आपने इससे निकाला, दो तरीकों को निकाला है, तो आप क्या करेंगे, फ्रॉम फर्स्ट सेकंड इक्वल कर देंगे, तो M G is equal to G M one M two divide by R square. अब देखिए इसमें मास हमने क्या लिया था, इसका अर्थ का मास तो कैपिटल एम लिया था तो यहाँ रख दीजिए, स्मॉल एम इसका मास लिया था तो यहाँ रख दीजिए, और यहीं वो चीज़ें यहाँ भी आप इसमें पुट कर लीजिए। अब देखिए मास मास कट जाएगा और आपके पास क्या आ जाएगा, G is equal to G M over R square. अब इसमें आप मास अर्थ का पुट कर दें तो आपका जी अर्थ पे निकल आएगा मास और रेडियस। मास और रेडियस आप मून की पुट कर दें तो उसका जी, उस पर कितना जी होता है वो निकल आएगा। मास और रेडियस अगर आप सन का पुट कर दें, मतलब जिस प्लेनेट का जिस बॉडी का आप पुट कर दें उसके ऊपर उसकी सरफेस पे कितना एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है वो आपको क्लियर हो जाएगा, वो आपको मालूम चल जाएगा। तो इस आर्टिकल में आप केवल इतना ध्यान रखिए, मुझे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दो तरीकों से निकालना पड़ता है, एक तो न्यूटन gravitation लॉ से और दूसरा न्यूटन के सेकंड लॉ से, और दोनों की वैल्यू को जब हम इक्वेट कर देते हैं तो मेरे पास ये फाइनल रिजल्ट आ जाता है।